Hello everyone, I am Aastha, welcome करती हूँ आप सभी का अपने YouTube channel government job genuine notification. So आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं एक ऐसी सरकारी नौकरी के बारे में, एक ऐसी government job के बारे में जो कि any graduate candidate के लिए है। किसी भी डिसिप्लिन में, किसी भी सब्जेक्ट से आपने अपना ग्रेजुएशन कंप्लीट किया हो या आप रनिंग लास्ट ईयर में भी हैं तो भी आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। जो अपेयरिंग स्टूडेंट होते हैं वो भी इस government job के लिए एलिजिबिलिटी रखते हैं। जब इसका notification आता है तो अप्लाई कर सकते हैं। अब इसको हम Best government job क्यों कह रहे हैं? तो पहले तो ये है कि ये any graduate candidate के लिए है, किसी भी सब्जेक्ट्स मैटर नहीं करता, आप इंजीनियरिंग फील्ड से हैं, मेडिकल फील्ड से हैं, आप बीए, बीकॉम, बीएससी किए हैं, किसी भी सब्जेक्ट से आपने अपना ग्रेजुएशन किया हुआ हो, ठीक है। सेकंड, आप अभी यहाँ पर सैलरी देख रहे हैं, आपको जो सैलरी है, इनिशियल सैलरी, जब आपकी फर्स्ट ज्वाइनिंग होती है तो उस टाइम पर जो स्टार्टिंग सैलरी आपकी रहती है वो अड़तालीस हज़ार पर मंथ से स्टार्ट होती है, ठीक है। इसके अलावा थर्ड पॉइंट है कि ये जो notification है हर साल notification release Kiya जाता है। हम एसएससी की बात नहीं कर रहे हैं, हम रेलवे की बात नहीं कर रहे हैं, ओके, क्योंकि एसएससी एंड रेलवे के बारे में बहुत से स्टूडेंट्स को नॉलेज होती है, लेकिन कुछ ऐसे डिपार्टमेंट होते हैं, कुछ ऐसी भर्तियां होती हैं जिनके बारे में ज़्यादातर कैंडिडेट को इंफॉर्मेशन नहीं मिल पाती है, जानकारी नहीं हो पाती है। जब notification release होता है तो उनको जानकारी नहीं होती है। इसलिए ये वीडियो मैं आपको बना रही हूँ क्योंकि एक तो मैंने थंबनेल पर भी मेंशन किया है, हर साल ये वैकेंसी आती है, कब इसका notification release होता है वो हम बात करेंगे। एंड अगर हम 2024 की बात करेंगे, क्योंकि ये अपकमिंग वैकेंसी है, बहुत जल्द आपको दो से तीन महीने में इसका notification आपको देखने को मिलेगा। तो graduate candidate के लिए बेस्ट अपॉर्चुनिटी है, बेस्ट डिपार्टमेंट है, सैलरी अच्छी है, कोई बाउंडेशन नहीं है आपको आपके सब्जेक्ट को लेकर के कि आप किस डिसिप्लिन या किस साइड से या किस फील्ड से आपने ग्रेजुएशन किया है। ऐसा कोई भी मेल फीमेल PWD candidate सभी इसके लिए एलिजिबल होते हैं। सो बेस्ट अपॉर्चुनिटी है graduate candidate के लिए। अगर आप भी इंटरेस्टेड हैं, government job सर्च कर रहे हैं ग्रेजुएशन के बाद या अपकमिंग वैकेंसी का वेट कर रहे हैं तो वीडियो में बने रहिएगा। एंड वीडियो अगर आप देखने के बाद आपको लगता है कि ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा है तो वीडियो को लाइक एंड शेयर कीजिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं और जानते हैं कि हम किस government job की बात कर रहे हैं जिसको कि आप ग्रेजुएशन के बाद और अपकमिंग मंथ्स में आप इसमें अप्लाई कर सकेंगे। सो, हम यहाँ पर बात कर रहे हैं rbi assistant पोस्ट के बारे में। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया में असिस्टेंट पोस्ट पर वैकेंसी notification हर साल रिलीज किया जाता है और आज हम जिस पोस्ट के बारे में बात कर रहे हैं वो rbi assistant vacancy है।
ये जो वैकेंसी है असिस्टेंट की पोस्ट रहती है और जैसा कि मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बेसिक सी जो इन्फॉर्मेशन थी वो आपको दे दी है, लेकिन अब हम इसके बारे में इसके notification के थ्रू सारी क्लियर करेंगे सारे पॉइंट्स। अभी यहाँ पर आप जो नोटिस देख रहे हैं ये प्रीवियस notification है, क्योंकि अभी इसका जो notification 2024 का है अपकमिंग है, आपको देखने को मिलेगा। आप यहाँ पर देखेंगे जो 2023 में ये जो नोटिस रिलीज हुआ था ये आपका सितंबर में रिलीज किया गया था, ठीक है। तो अभी मई चल रहा है, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, तीन से चार महीने, दो से तीन महीने के अंदर आपका ये notification release हो जाएगा। तो अभी ये यहाँ पर असिस्टेंट की पोस्ट रहेगी रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया में। असिस्टेंट की पोस्ट बहुत ही आप सभी जानते हैं, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के बारे में आप सभी ने सुना है, आप सभी बहुत अच्छे से जानते हैं। तो आरबीआई में असिस्टेंट की पोस्ट है, तो आपके लिए ये बहुत ही अच्छी अपॉर्चुनिटी है। और इसके अगर हम वैकेंसी की बात करें तो ये ऑल इंडिया सभी स्टेट्स में यहाँ पर भर्ती आती है। आप अभी देख रहे हैं स्क्रीन पर, ये प्रीवियस जो भर्ती आई थी आप देखिए, बेंगलुरु, भोपाल, भुवनेश्वर, अहमदाबाद, चंडीगढ़, चेन्नई, गुवाहाटी, हैदराबाद, जयपुर, जम्मू, कानपुर, लखनऊ, कोलकाता, मुंबई, नागपुर, न्यू दिल्ली, पटना, तिरुवनंतपुरम एंड कोची। टोटल यहाँ पर जो लास्ट वैकेंसी थी वो 450 थी, लेकिन इसके पहले जो भर्तियाँ आई हैं वो 900 प्लस, 900 प्लस तक वैकेंसीज यहाँ पर असिस्टेंट की पोस्ट पर देखने को मिली है, ठीक है। तो ये यहाँ पर ऑल इंडिया लेवल पर आती है। लगभग जिन स्टेट में वैकेंसीज होगी उन सभी की लिस्ट आपको प्रोवाइड की जाएगी जब भी notification release किया जाता है। एलिजिबिलिटी में आप देख रहे हैं तो इंडियन सिटीज़न इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। किसी भी स्टेट से आप बिलोंग करते हो, किसी भी यूनिवर्सिटी इंस्टीट्यूट से आपने अपना ग्रेजुएशन कंप्लीट किया हो, बस वो गवर्नमेंट अप्रूव्ड होना चाहिए, तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। अगर हम यहाँ पर एज क्राइटेरिया की बात करें, rbi assistant के लिए एज क्राइटेरिया क्या रहता है, तो इसमें आपकी जो मिनिमम एज है वो 20 ईयर होना चाहिए और मैक्सिमम 28 ईयर होना चाहिए। 20 से 28 साल एज लिमिट है अनरिजर्व कैंडिडेट के लिए। जो रिजर्व कैटेगरीज के कैंडिडेट हैं उनको सेंट्रल गवर्नमेंट रूल्स के अकॉर्डिंगली रिलैक्सेशन मिलता है। S C S T candidate को 5 इयर्स का रिलैक्सेशन है, सो 33 ईयर तक अप्लाई कर सकते हैं। ओबीसी कैंडिडेट को 3 साल का रिलैक्सेशन है, 31 ईयर तक अप्लाई कर सकते हैं। पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट को उनकी कैटेगरी के अकॉर्डिंगली 10 ईयर, 13 ईयर, 15 ईयर का रिलैक्सेशन मिल जाता है। एक्स सर्विसमैन को भी रिलैक्सेशन मिल जाता है। Widows, divorced women, women judicially separate who are not remarried, उनके लिए भी यहाँ पर एज रिलैक्सेशन मिल जाता है। अगर वो S C S T category से हैं तो 40 ईयर तक अप्लाई कर सकती हैं। सो ये यहाँ पर आपको एज जो जनरल कैंडिडेट हैं, अनरिजर्व्ड कैंडिडेट हैं, उनके लिए 20 से 28 साल एज रहती है।
इसके बाद हम यहाँ पर देखेंगे कि इसमें आपका ग्रेजुएशन तो मांगा जाता है, परसेंटेज कितनी रिक्वायर्ड रहती है। तो यहाँ आपकी जो एजुकेशन क्वालिफिकेशन रिक्वायर्ड है, at least bachelor degree in any discipline with a minimum 50% marks. Minimum 50% marks के साथ आपका ग्रेजुएशन कंप्लीट होना चाहिए किसी भी डिसिप्लिन में। और वहीं अगर आप यहाँ पर pass class for S C S T P W D candidate, इनके लिए सिर्फ पासिंग रखा गया है। अगर आप इन कैटेगरी से बिलोंग करते हैं ना तो आपको परसेंटेज भी यहाँ पर नहीं रखी गई है मिनिमम, सिर्फ आपका पास आउट होना चाहिए। और जो अदर ये जो S C S T P W D candidate को छोड़ करके बाकी जो अदर कैटेगरी के कैंडिडेट हैं उनका ग्रेजुएशन 50% मार्क्स से पास होना चाहिए, तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है, तो यही आपका ग्रेजुएशन है और इसमें एक्सपीरियंस वगैरह नहीं मांगते हैं। फ्रेशर कैंडिडेट के लिए ये वैकेंसी रहती है। स्कीम ऑफ सिलेक्शन देखेंगे तो इसमें आपका जो सिलेक्शन है वो प्री एग्जामिनेशन, मेंस एग्जामिनेशन आपका रहता है और लैंग्वेज प्रोफिशिएंसी टेस्ट आपका होता है, क्योंकि जब आप जिस भी स्टेट से या जिस जोन से अप्लाई कर रहे हैं वहाँ की लोकल लैंग्वेज आपको आना चाहिए। ओके, तो इसमें सबसे पहले आपका प्री एग्जामिनेशन होता है। प्री एग्जामिनेशन में आप यहाँ पर देखेंगे एमसीक्यूज टाइप्स क्वेश्चंस रहते हैं, जिसमें English language, numerical ability, reasoning ability. 30 question तो इंग्लिश से आते हैं, बाकी न्यूमेरिकल और reasoning से आपके 35 35 टोटल 100 क्वेश्चन 100 मार्क्स के रहते हैं। 60 मिनट की टाइमिंग आपको यहाँ पर 1 घंटे का टाइम आपको प्री एग्जामिनेशन में मिलता है, एमसीक्यूज टाइप्स क्वेश्चंस। इसके बाद अगर आप प्री एग्जामिनेशन क्लियर कर लेते हैं तो मेंस एग्जामिनेशन होता है। मेंस एग्जामिनेशन भी आपका एमसीक्यूज टाइप्स होता है। कई कैंडिडेट होते हैं जो डिस्क्रिप्टिव टाइप पेपर जो रहता है उससे उनको डर लगता है, लेकिन यहाँ पर आपका प्री और मेंस दोनों ही एमसीक्यूज टाइप्स क्वेश्चन है, जिसमें आपको क्वेश्चन के 4 ऑप्शन दिए जाते हैं, जो सही है उसको आपको टिक करना होता है। मेंस एग्जामिनेशन में आपका reasoning, English language, numerical ability, general awareness और कंप्यूटर नॉलेज, ये 5 सब्जेक्ट से क्वेश्चन किए जाते हैं। 40-40 क्वेश्चन, 40-40 मार्क्स के, टोटल 200 क्वेश्चन 200 मार्क्स के रहते हैं। 135 मिनट की टाइमिंग इसमें आपको 135 मिनट का टाइम इसमें आपको दिया जाता है। इसके बाद इसमें आपका लैंग्वेज प्रोफिशिएंसी टेस्ट होता है, ठीक है, जो जिस जोन के लिए, जैसे अगर हम एमपी यूपी की बात करें, छत्तीसगढ़ की, तो यहाँ पर हिंदी और इंग्लिश चलती है, तो आपको हिंदी नॉलेज होना चाहिए, हिंदी लैंग्वेज की। तो इसी तरह आप जहाँ से भी अप्लाई कर रहे हैं वहाँ की लोकल लैंग्वेज का आपका टेस्ट लिया जाता है। ओके, इसके अलावा the above online test and except the test of English language will be available. English और हिंदी दोनों ही लैंग्वेजेस में आप ये एग्जाम दे सकते हैं, जिसमें मीडियम में आप एग्जाम देना चाहें उसमें आप ये एग्जाम दे सकते हैं। And a candidate has to qualify each part of the objective test separately. हर एक पार्ट में आपको क्वालिफाई ज़रूरी है। जितना भी यहाँ पर आप देख रहे हैं ना, मेंस में आपके 5 पार्ट हैं, ठीक है, प्री एग्जामिनेशन में 3 हैं, तो सभी में सेपरेट आपको क्वालिफाई करना ज़रूरी है।
There will be negative mark for wrong answer in objective test, pre और मेंस। प्री और मेंस दोनों में ही नेगेटिव मार्किंग रहती है, वन फोर्थ मार्क माइनस किया जाता है अगर आप रॉन्ग आंसर देते हैं। सो आंसर आप केयरफुली दीजिएगा। अब हम बात करें एग्जामिनेशन सेंटर की, तो एग्जामिनेशन सेंटर ऑल इंडिया में रहते हैं, सभी स्टेट्स में एग्जामिनेशन सेंटर रहते हैं, आपको कहीं अदर स्टेट में जाने की ज़रूरत नहीं है। आप जिस स्टेट से बिलोंग करते हैं उसी स्टेट में आपको एग्जाम सेंटर मिल जाता है। अब आप यहाँ पर सैलरी भी देख लीजिए, पे स्केल आप यहाँ पर देख रहे हैं, selected candidate will draw a starting basic pay बीस हज़ार सात सौ पर मंथ इन स्केल, और ये आपको यहाँ पूरा दिया गया है, आप यहाँ लास्ट में देख सकते हैं। Initial monthly gross emoluments with assistant will be approximately 47,849। इसके अलावा आपको एच आर ए मिलता है, 15% of pay will be the paid to them. ठीक है, तो यहाँ आपको सैलरी काफ़ी अच्छी मिल रही है, सेंट्रल government job है, ऑल इंडिया से male female PWD candidate apply कर सकते हैं। किसी भी सब्जेक्ट से आपने ग्रेजुएशन किया हो, मिनिमम 50 होना चाहिए, और अगर आप एस सी एस टी या पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट हैं तो आपको सिर्फ पास आउट मांगा गया है, कोई परसेंटेज भी रिक्वायर्ड नहीं है। अच्छी अपॉर्चुनिटी है, अपकमिंग वैकेंसी है, बहुत जल्द आपको इसका notification देखने को मिलेगा। हर साल इसका notification release किया जाता है rbi assistant का। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया में आपको काम करने का मौका मिल रहा है, बहुत ही अच्छी अपॉर्चुनिटी है। अगर आपने ये वीडियो फुल देखा है और आपको ये वीडियो हेल्पफुल रहा है तो लाइक तो कीजिएगा ही, साथ में जब भी ये वैकेंसी notification release किया जाएगा मैं अपने channel पर फुल इंफॉर्मेशन के साथ न्यू notification के थ्रू जो भी चेंजिंग होगी या जैसा भी सारे डिटेल के साथ आपको वीडियो अपलोड करूंगी। तो आप channel को subscribe कर लीजिए, बेल आइकन के ऑल ऑप्शन को प्रेस कर लीजिए, जैसे ही notification आएगा मेरे channel पर आपको इसका वीडियो अपलोड कर दिया जाएगा। और ये वीडियो अगर आपको पसंद आया हो, हेल्पफुल रहा हो तो लाइक एंड शेयर कीजिएगा। इसी तरह के अगर आप और भी वीडियोस चाहते हैं क्वालिफिकेशन बेस्ड कौन-कौन सी government job है, तो आप मुझे कमेंट कीजिए। जिस क्वालिफिकेशन बेस्ड या जिस government job से रिलेटेड ज़्यादा कमेंट आएंगे मैं जल्द से जल्द वीडियो अपलोड करूँगी। Thanks for watching.